हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज का हमारा टॉपिक है osteoporosis और osteoporosis exam point of view से देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत से एग्जामों में फ्रिक्वेंटली रिपीटेड होते रहते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में देखते हैं क्या है osteoporosis, ठीक है। Osteoporosis is defined as a systematic skeletal disorder characterized by compromised bone strength and predisposing to an increase the risk of fractures. मतलब osteoporosis एक सिस्टमेटिक स्केलेटल डिसऑर्डर है और इसमें जो बोन की स्ट्रेंथ है वो कमज़ोर हो जाती है और जिसके कारण चांसेस रहते हैं फ्रैक्चर्स होने के, ठीक है। अब बोन की स्ट्रेंथ है वो दो कंपोनेंट पर, अ, हम दो कंपोनेंट पर डिपेंड करती है। फर्स्ट है बोन डेंसिटी और सेकंड है बोन क्वालिटी, ठीक है। तो बोन की स्ट्रेंथ है हम उसका पता दो कंपोनेंट से लगा सकते हैं, एक तो बोन डेंसिटी से और एक बोन क्वालिटी से, ठीक है। अब the term osteopenia refers to a low bone mineral density compared with expected for the person's gender and age. मतलब osteopenia low bone mineral density को इंडिकेट करता है, ठीक है। फिर बात आती है बीएमडी, बोन मिनरल डेंसिटी क्या है, ठीक है। बोन मिनरल डेंसिटी हम मतलब है, किस मतलब ये एक वैल्यू है या क्या है, हम इसको देखते हैं, ठीक है। बोन मिनरल डेंसिटी हम commonly reported as T score, हम उसको टी स्कोर से हम रिपोर्ट करते हैं बोन मिनरल डेंसिटी को, और होती क्या है वो देखते हैं। पहले टी स्कोर को देखते हैं। T score means the difference between the client's BMD and the BMD of young normal adult of the same gender. पहले बीएमडी तो मैंने बता दी, बीएमडी क्या इंडिकेट करती है, जो बीएमडी इंडिकेट करती है जो पेशेंट्स के बोन में जो बोन मिनरल डेंसिटी है उसको बीएमडी इंडिकेट करती है। अब टी स्कोर में हम पता लगाते हैं कि जो क्लाइंट्स के बीएमडी है उसका पता, ऑस्टियोपोरोटिक क्लाइंट का जो बीएमडी है और वो और एक जो young adult normal adult same gender का बीएमडी है उसके बीच का डिफरेंस वो हम टी स्कोर से पता लगाते हैं, ठीक है। अब जो वो डिफरेंस आया, डिफरेंस को हम, जो डिफरेंस आया उस डिफरेंस को हम शो करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन से, ठीक है। हम, हम कह सकते हैं as standard deviation as a मात्रक की तरह काम करता है, ठीक है। The difference between the client's scores and normal adult score is express as a standard deviation, मतलब ठीक है, जो टी स्कोर से हमने जो डिफरेंस हमने निकाला है उस डिफरेंस को हम एस डी से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं बीएमडी की नॉर्मल वैल्यू क्या होती है, ठीक है। अब normal value, normal a value of BMD bone mineral content that is not more than one standard deviation, ठीक है। हम नॉर्मल बीएमडी कब कहेंगे, जब पेशेंट की एसडी एक से कम होगी, ठीक है, उसको हम नॉर्मल कहते हैं, ठीक है। फिर बात आती है लो मिनरल मास की और ऑस्टियोपीनिया की। ऑस्टियोपीनिया हम पेशेंट में हम कब कहेंगे कि इसको ऑस्टियोपीनिया है, तो ऑस्टियोपीनिया में a value of BMD that lies between the one to two point five S D below the young adult mean value. अगर पेशेंट की हम low mineral, low bone mineral density कब कहेंगे, जब पेशेंट की जो एस डी है वो एक से दो पॉइंट पाँच एस डी के बीच में रहेगी तो हम कहेंगे patient low mineral low mineral density है या लो बोन मास है, ठीक है। फिर बात आती है ऑस्टियोपोरोटि osteoporosis हम कब कहेंगे कि इसको osteoporosis है, तो osteoporosis अगर बी एम डी दो पॉइंट पाँच एस डी से ज़्यादा है पेशेंट में तो हम उसको ऑस्टियोपोरोटिक कहेंगे, ठीक है, ऑस्टियोपोरोटिक क्लाइंट है वो, ठीक है। फिर बात करते हैं इटियोलॉजी की osteoporosis के। Osteoporosis की इटियोलॉजी जेनेटिक है और एनवायरमेंटल भी है, ठीक है। जेनेटिक्स के मतलब जो मतलब हम कह सकते हैं जिसकी मदर्स अगर ऑस्टियोपोरोटिक से, जिसका फादर अगर osteoporosis हो रखा है तो उसके मतलब जो संतान है उसको भी osteoporosis होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। एनवायरनमेंट भी अपना एक योगदान रखता है ऑस्टियोपोरोटिक्स में, और अदर सेकेंडरी osteoporosis मतलब अदर मेडिकल कंडीशन से भी osteoporosis हो सकता है। जैसे मेडिकल कंडीशन है थायरोटॉक्सिकोसिस है, हाइपर पैराथायरॉयडिज्म है, एनोरेक्सिया नर्वोसा है, कशिंग सिंड्रोम है, and long term use of medication जैसे थायराइड हार्मोन का अगर हम लॉन्ग टर्म यूज़ करते हैं तो हमें osteoporosis हो सकता है। एंटी कन्वर्जेंट मेडिकेशन का यूज़ करते हैं, फ्रूसेमाइड और कॉर्टिकोस्टेरॉइड का हम अगर यूज़ में करते हैं, अगर लॉन्ग टाइम यूज़ में करते हैं तो osteoporosis हो सकता है। ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड का क्वेश्चन बहुत से एग्जामों में आता रहता है कि corticosteroid long time corticosteroid patient ले रहा है तो उसमें किसके चांसेस रहते हैं। पहले तो रहते हैं इन्फेक्शन के, इन्फेक्शन के चांसेस रहते हैं, और दूसरे चांसेस रहते हैं कि उसको पेशेंट की जो मतलब जो बोन है वो वीक हो जाती है और फ्रैक्चर के चांसेस रहते हैं, ठीक है। फिर बात आती है पैथोफिजियोलॉजी की। Pathophysiology, bone is dynamic tissue that undergo continuous remodelling. मतलब जो एक बोन है एक डायनेमिक टिश्यू है, डायनेमिक टिश्यू है और वो एक कंटिन्यूस रिमॉडलिंग हो जाता है। रिमॉडलिंग क्या है? The process by which old bone is replaced by new, ठीक है। रिमॉडलिंग मीन्स जो ओल्ड बोन है वो रिप्लेस होती रहती है न्यू बोन से, ठीक है, उसको हम रिमॉडलिंग कहते हैं, ठीक है। Bone remodelling serve two principal function. जो बोन रिमॉडलिंग है वो दो प्रकार के अपने प्रिंसिपल्स या मतलब अपने कार्य सिद्ध करता है, ठीक है। तो पहला है it replace old bone with a new so that the biomechanical properties of the skeletons are not compromised by continuous use. हम कह सकते हैं कि ये जब ओल्ड बोन को न्यू से रिप्लेस करता है तो जो हमारी शरीर का फंक्शन है, जो हमारे स्केलेटल सिस्टम का फंक्शन है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होता है, ठीक है। और दूसरा है it play role in mineral homeostasis by transferring calcium and other ions into out the skeletal reservoir. मतलब ये तो कैल्शियम का होम्योस्टेसिस में मतलब बैलेंस बनाने में भी, मिनरल्स का बैलेंस बनाने में भी ये काम करता है, ठीक है। कौन काम करती है? बोन रिमॉडलिंग, ठीक है। तो अब हम पैथोफिजियोलॉजी हम कैसे पता लगा सकते, मतलब हम पैथोफिजियोलॉजी कैसे आ, मतलब कह सकते हैं कि osteoporosis क्लाइंट है, ठीक है। उसको पता लगाने के लिए हमें peak bone mass and the subsequent rate duration of the bone loss are important determinants of whether skeletal integrity will be compromised to the degree that a fragility fractures will result. मतलब हम कह सकते हैं कि बोन जो हमारे रिमॉडलिंग प्रोसेस में हम कह सकते हैं कि ऑस्टियोक्लास्ट और ऑस्टियोब्लास्ट दो सेल होती है, उनकी बहुत मेन अहम भूमिका रहती है, ठीक है। अब ये पता लगाने के लिए जो हमें ड्यूरेशन है, जो रिमॉडलिंग का ड्यूरेशन है, उसको भी हमें मतलब ये ड्यूरेशन है वो ऑस्टियोपोरोटिक को मतलब osteoporosis के लिए पेशेंट सब मतलब अपना कह सकते हैं कि जो पेशेंट है वो पेशेंट का जो ऑस्टियोपोरोटिक मतलब हम लगा, इसका पता हम कैसे लगा सकते हैं कि जो osteoporosis क्लाइंट है उसकी ऑस्टियोक्लास्ट की एक्टिविटी कितनी इंक्रीज हो रखी है, वो उससे हम पता लगा सकते हैं कि पेशेंट ऑस्टियोपोरोटिक मतलब osteoporosis की मतलब जो osteoporosis डिजीज है उसको मतलब सफरिंग करेगा या नहीं करेगा, इसका पता हम ऑस्टियोक्लास्ट एक्टिविटी से लगा सकते हैं। और ऑस्टियोक्लास्ट की जो एक्टिविटी है उसको ड्यूरेशन से हम पता लगा सकते हैं। इस osteoporosis में होता क्या है कि पेशेंट की जो मतलब ऑस्टियोक्लास्ट एक्टिविटी है वो बढ़ जाती है और जिसके कारण जो बोन का रीअब्जॉर्प्शन है वो ज़्यादा होने लग जाता है और कैल्शियम बोन से लॉस होने लग जाता है, ठीक है। वो वो इतना लॉस हो जाता है कि एक मतलब नॉर्मली वो एक मतलब फ्रैक्चर हो जाती है बोन, ठीक है। फिर बात करते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन osteoporosis के इंपॉर्टेंट है और जनरली इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो severe back pain that worsens on movement, जो सीवियर बैक पेन होगा और वो वर्सन मतलब ज़्यादा खतरनाक मतलब सीवियर होगा जब पेशेंट मूवमेंट करेगा, ठीक है। कोई प्रोग्रेसिव शॉर्टन स्टेचर, जो मतलब पेशेंट का कद है वो धीरे धीरे छोटा होगा होने लग जाएगा, ठीक है। और डोर्सल खाइपोसिस, खाइपोसिस मतलब पेशेंट में खाइपोसिस होने लग जाएगा, जो पेशेंट है थोड़ा आगे की तरफ झुकने लग जाएगा, ठीक है। खाइपोसिस से मतलब ये क्वेश्चन खाइपोसिस से क्वेश्चन, खाइपोसिस ये एक स्केलेटल सिस्टम की डिफॉर्मिटी है, खाइपोसिस, स्कोलियोसिस, लोर्डोसिस, इसमें इनसे क्वेश्चन आज बनते रहते हैं, ठीक है। समटाइम रेस्पिरेशन में भी इम्पेयर, मतलब बहुत से कम, बहुत कम केसों में रेस्पिरेशन भी इम्पेयर्ड हो सकती है, ठीक है। अब मैं osteoporosis, osteoporosis का हम पता कैसे लगाते हैं, ठीक है। osteoporosis का पता लगाते हैं, gold standard measure measuring the B M D is table dual energy x-ray absorptiometry absorptiometry, ठीक है। डेक्सा स्कैन हम इसको नाम लेते हैं, शॉर्ट में इसको डेक्सा स्कैन कहते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन आया हुआ है कि ऑस्टियोपोरोटिक क्लाइंट में हम मतलब जो गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है या मतलब कंफर्मेटरी टेस्ट है ऑस्टियोपोरोटिक का, वो हम कैसे पता लगाते हैं, डेक्सा स्कैन से पता लगाते हैं। और डेक्सा स्कैन से हम पता लगाते हैं कि जो बोन है वो उसमें मिनरल कितना लॉस हुआ या बीएमडी का हम पता, बीएमडी का जो पता लगाते हैं वो डेक्सा स्कैन से लगाते हैं। डेक्सा स्कैन की फुल फॉर्म है, इसकी डेक्सा स्कैन की फुल फॉर्म भी एक एग्जाम में पूछी गई है, तो फुल फॉर्म में dual energy x-ray absorptiometry scan, ठीक है।
फिर मोस्ट कॉमन साइट है, ये अभी तक पूछा नहीं गया, लेकिन अब पूछ सकते हैं कि अब डेक्सा की फुल फॉर्म पूछ ली, अब तो ये चांसेस रहते हैं कि डेक्सा की मतलब जो मेजरिंग साइट है वो भी पूछ सकते हैं। मतलब डेक्सा स्कैन हम कहाँ पे करते हैं मेनली, डेक्सा स्कैन हम स्पाइन में और, और हिप पर मतलब हम डेक्सा स्कैन करते हैं, ठीक है, जिससे हम पता लगा सकते हैं कि वो मतलब ऑस्टियोपोरोटिक मतलब बोन है या नहीं है, या पेशेंट में ऑस्टियोपोरोटिक है या नहीं है, ठीक है, समझ गए। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन से वो एक क्वेश्चन बन रहा था, वो क्वेश्चन बन रहा था कि डेक्सा स्कैन स्कैन से रिलेटेड, ठीक है। फिर बात करते हैं ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट है कैल्शियम इंटेक इज इंक्रीज पंद्रह सौ एम जी पर डी एल। हम जो पेशेंट में जो कैल्शियम इंटेक है वो पंद्रह सौ एम जी पर डी एल तक बढ़ा देते हैं, ठीक है। Hormone replacement H R T is most important, ठीक है। एच आर टी हम हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी देते हैं पेशेंट को, एस्ट्रोजन या प्रोजेस्ट्रोन प्रोवाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू फिजिशियन। और कैल्सिटोनिन और या bisphosphonates to prevent the bone reabsorption. जो बोन रिएब्जॉर्प्शन बोन रिएब्जॉर्प्शन हो रहा है उसको कम करने के लिए हम कैल्सिटोनिन दे सकते हैं या बाइफॉस्फोनेट जैसे कि एल्ड्रोनेट है, ये हम दे सकते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं कि नर्सिंग इंटरवेंशन की। की नर्सिंग इंटरवेंशन इंपॉर्टेंट है, वो हम पेशेंट को कहते हैं teach about dietary sources of calcium और मिल्क, योगर्ट, चीज़, सी फूड और लेग्यूमन्स हम पेशेंट्स को देते हैं। जो डाइटरी रेश मतलब हम डाइटरी सोर्सेज में जो कैल्शियम रिच डाइट है वो पेशेंट को देते हैं कि जैसे कि मिल्क है, योगर्ट है, चीज़ है, सी फूड है, लेग्यूमन्स है, वो हम पेशेंट को देते हैं। और एक्सरसाइज करवाते हैं। नॉर्मल एक्सरसाइज मीन्स हम वेट बियरिंग एक्सरसाइज पेशेंट को करवाते हैं, जिसके कारण जो बोन का रिएब्जॉर्प्शन है या जो बोन की जो कैल्शियम लॉस की जो मतलब है फ्रीक्वेंसी है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी अगर एक्सरसाइज करेंगे तो। वेट बियरिंग एक्सरसाइज करवाते हैं, हैवी एक्सरसाइज पेशेंट को नहीं करवाते, नॉर्मली वेट बियरिंग एक्सरसाइज करवाते हैं पेशेंट को, ठीक है। Thank you very much. Video को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में बताएं कि वीडियो कैसा लगा और कोई भी osteoporosis से रिलेटेड क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए हमें, ठीक है।